सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल टार्गेट यूपी टेट सीटेट को और बेल आइकन को दवाईए हलो फ्रेंड्स स्वागत करती हूँ मैं आप सभी भाविया ध्यापक यूम अध्यापिकाओं का आपके अपने चैनल टार्गेट यूपी टेट सीटेट में दोस्तों जैसा कि हमने वीडियो के माध्यम से आपको पहले यगवत कराया था कि जो आपके B.A.D. इंटरेंस एक्जाम होने वाले हैं UP में उसकी जिमिद्यारी ली है लखनो बिश्विद्यालेन दोस्तों तो यहां पर अब आप लोग के online आविदन की तीथी जारी हो गई है और इसी के संबंध में यहां पर इस वीडियो में हम बताने वाले हैं इसके अलावा हम लोग इस वीडियो में बताएंगे कि आप लोग के आविदन की फीस कितनी लगेगी इसके अलावा अगर आपका आविदन आप लेट अपलाई करते हैं अपना फॉर्म तब आपकी फीस कितनी लगे कि तो दोस्तों सुरू से लेकर करके अंतर तक वीडियो में बने रहीएगा यानि कि अगर आपने 12 फर्वरी से 6 मार्स तक फॉर्म भर लिया तो ठीक है लेकिन अगर उसके बाद आप फॉर्म लेट भरते हैं तो उसको आपको लेट फीस के साथ आपकी आप फॉर्म स्विकार किया जाएगा दोस्तों इसके बाद यहाँ पर देखिए आप लोगों को फीस कितनी देनी होगी अगर आप सामान नया OBC काटेगरी के हैं तब आपके लिए 1500 रुपए फीस है और अगर आप SCST काटेगरी से हैं तब आपको 750 रुपए फीस देने होंगे यानि कि आपके आविदन की जो फीस है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि 1500 रुपए जनरल OBC और SCST के लिए 750 रुपए इसके बाद उसको देखिए लेट फीस जो मैंने अभी आपके यहाँ पर वीडियो के सुरुआत में बात की है यानि कि 7 मार्च, 8 मार्च, 9 मार्च, 10 मार्च, 11 मार्च अगर इसके बीच में आपने आविदन किया है तो आपको 500 रुपए एक्स्टा देने पड़ेंगे जो OBC, जनरल और OBC के कंडिडेट हैं, उनको 500 रुपे एक्ट्रा लेट फीस देनी पड़ेगी और जो SCST के कंडिडेट हैं, उनको 250 रुपे अत्रिक्स फीस देना होगा यानि कि जो आपने फॉर्म के लिए फीस दी है 1500, उनको 500 रुपे और देने पड़ेंगे अगर आपने 6 मार्च के बाद फॉर्म भरा है और ऐसे ही जो SCST के कंडिडेट हैं, उन्होंने आविदन अगर 6 मार्च के बाद किया है यानि कि 7 मार्च से ले करके 11 मार्च के बीच में किया है, तब उनकी फीस 250 रुपे और एक्स्ट्रा लगेगी 750 रुपे तो आपको देने ही है आविदन फीस, लेकिन आपको लेट फीस कितनी देनी पड़ेगी 250 रुपे तो दोस्तों, पुल मिला जला के आप लोग अपना फॉर्म टाइम से भर लीजिए, 12 फर्वड़ी से लेकर के 6 मार्च तक इस फॉर्म को भर लेंगे आप तो आपके यहाँ पर OBC और सामानी कंडिडेट्स के लिए 1500 और SCST के लिए 750 रुपे फीस देने होंगे तो दोस्तों, प्लीज आप लोग जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, जो भी इस साल भीड़ करने के इच्छुक हैं, उन सभी को इस वीडियो को जरूरर सेयर कर दीजिए, जिससे सभी के पास टाइम से वीडियो पहुंच जाए और सभी लोग को जानकारी मिल जाए कि हाँ आप फॉर्म भरने स्टार्ट हो गया हैं, और आपके यहाँ पर दोस्तों सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर हम फीस के बारे में नहीं बता रहे हैं, बलकि आपका एक्जाम कब होगा, यानि कि इंट्रेंस एक्जाम किस दिन होगा, 8 अपरेल को आपका एक्जाम होगा, 8 अपरेल के बात 11 मई तक आपके परिडाम आ जाएंगे, यानि कि अपरेल में एक्जाम होगा, मई में आपका रिजल्ट आ जाएगा और 2 जून से काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी, कुल विला जुला के दोस्तों, जुलाई से आप की कक्छाएं प्रारंब हो जाएंगी, आपके बियाड की, तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, सभी जानकारे लगबग आपको मिल गई, कबसे आपको आविदन करना है, आपकी परिच्छा की तिति कब है, परिडाम कब जारी होगा, और कबसे काउंसलिंग होगी, तो दोस् इतने भी फ्रेंड्स हमको दरूर इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, इससे अधिक से अधिक हमारे जो भी प्रसिच्चु बीएड करने के इच्चुक हैं, वो लोग बीएड का फॉर्म अपलाई कर दे, और दोस्तों इसके लाँ मैं आप लोग को बता दूं कि हम लोग कर दीजिए, और आप प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईए, अगर आपको कहीं भी कोई भी डाउट है, तो प्लीज आप लोग कमेंट के थुरू में बताईए, जहां पर भी आपको कहीं कोई प्रॉबलम हो, अगर आपको इसके अलावा भी कहीं कोई जानकारी में doubt हो या फिर आपको कुछ और पूछना है तो प्लीज आप लोग comment box में comment करके बताईए खासकर B8 के विशे में आपको सभी जानकारी देंगे वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद जैंग